बियारी मेडिकल कॉलेज की ओख्षीजिन कांड की आरोपी पुर्व प्राचाये डॉक्टर राजी मिश्रा को मंगलवार को सुप्रेण कोर्स से जमानत मिल गई है डॉक्टर राजी करीब दस महिने से जीला कारगार में बंद थी आज सुप्रीन कोर्स से चीप जश्टिट दीपक मिश्रा ने उन्हें जमानत दी है आपको बताते चलें कि 10 महापुर्व अगस 2017 में बियारडी मेडिकल कॉलेज में आक्सीजन की कमी से लगबग 60 बच्चों की मौत हो गई थी जिससे प्रदेश में काफी हाहाकार मचा था उस समय खुद मुख्यमंतरी योगी आदेतिना सारे काम छोड़ कर मेडिकल कॉलेज पहुंचे थे और दोशियों पर कड़ी कारवाई करते हुए बियारडी मेडिकल कॉलेज के प्राचारे डॉक्टर राजी मिश्रा, उनकी पतनी, पुर्निमा शुकला, ऑक्सीजन सप्लायर मरीज भंडारी, डॉक्टर कफील, डॉक्टर सतिश कुमास सहीत, नौ आरोपियों पर मुकदमा दर्ज कराते हुए जेल भेज दिया गया था, जिसमें मंगरवार को डॉक्टर राजी मिश्रा को सुप्रीन कोर्ट से जमालत मिल गई है, लेकिन डॉक्टर मिश्रा का तब्यत खराब होने के कारव उनने जेला जेल से लखनो इलाज के लिए भेज दिया गया है, इससे पह के चार आरोपियों को भी जमालत मिल चुकी है